दोस्तों, आज के इस वीडियो का ये पूरा कंप्लीट लुक है और इस हेयर स्टाइल को कैसे बनाना है आइए हम सीखते हैं स्टेप बाय स्टेप। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा। तो सबसे पहले हमने यहाँ पे सेक्शन निकाला है ईयर टू ईयर पार्टिंग और सेंटर पार्ट, और ईयर टू ईयर पीछे हमने यहाँ पे सेक्शन निकाला है जिसके अंदर हम कर रहे हैं रूट पर बैक कॉम। तो अच्छे से हम यहाँ पे रूट पर बैक कॉम कर लेंगे जैसे कि आप देख पा रहे हैं। उसके बाद से साइड सेक्शन में हमने यहाँ पे वर्टिकल सेक्शन निकाला और इसके अंदर भी रूट पे बैक कॉम करेंगे। इस तरीके से रूट पे बैक कॉम करना है। दूसरी साइड में हमने एक और सेक्शन निकाला है और यहाँ पे भी रूट पे ही बैक कॉम कर लेंगे। तो अच्छे से हमने यहाँ पे बैक कॉम कर लिया दोस्तों। उसके बाद से जो हमने सेंटर पार्ट निकाला था इसके अंदर हम मांग टीका सेट कर लेंगे बॉबी पिन की हेल्प से, और साइड में जहाँ हमने बैक कॉम कर रखा था इसके अंदर हम बॉबी पिन लगाएंगे क्रॉस सेक्शन में, जैसे कि आप देख पा रहे हैं दोनों साइड हमने क्रॉस सेक्शन में बॉबी पिन लगाया है। और जो बीच वाला पार्ट है इसी के साथ ही हम स्टफिंग को ऊपर की तरफ रोल करेंगे और स्टफिंग को पिन कर देंगे जूड़ा पिन की हेल्प से। तो स्टफिंग को हमने पिन कर दिया है। अब स्टफिंग को हाइड करने के लिए स्टफिंग के आगे से हमने वर्टिकल सेक्शन लिया है और इसके अंदर हम रूट पे बैक कॉम करेंगे, जैसे कि आप देख पा रहे हैं वीडियो के अंदर। रूट पे बैक कॉम करने के बाद कॉम करते हुए स्टफिंग को हाइड करते हुए पीछे बॉबी पिन से पिन कर देंगे सेक्शन को। उसके बाद हमने एक और साइड में सेक्शन निकाला है, वर्टिकल में ही सेक्शन निकाला है, रूट पे हम बैक कॉम करेंगे और कॉम करते हुए स्टफिंग के पीछे लेके जाएंगे सेक्शन को और इसको भी बॉबी पिन से पिन कर देंगे। अब हमारी स्टफिंग हो गई है हाइड। उसके बाद से हम क्या करेंगे कि फ्रंट पे जो हमने हेयर छोड़ा हुआ था इसके अंदर स्टाइलिंग करने वाले हैं। तो ये जो हमने सेक्शन निकाला है इसके अंदर सिंपली जो थ्री लेयर चोटी होती है वही बनानी है। तो बहुत ही सिंपल और इजी टेक्निक से इस हेयर स्टाइल को बनाने वाले हैं दोस्तों। तो इसके अंदर सिंपली आपको थ्री लेयर चोटी बनानी है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं। और I hope कि आप सभी को ये थ्री लेयर चोटी आती ही होगी, जैसे कि आप देख पा रहे हैं। सिंपल थ्री लेयर चोटी पूरा एंड तक बना लेना है। और आप जैसे कि देख पा रहे हैं वीडियो के अंदर हमने फ्रंट से स्टार्ट किया है, जो बॉक्स सेक्शन है इसका इसी के सेक्शन से ही स्टार्ट किया। तो यहीं से स्टार्ट करना है, ये नहीं कि आप नीचे से स्टार्ट करें, आप फ्रंट से स्टार्ट करें, जैसे कि आप देख पा रहे हैं। उसके बाद से थ्री लेयर चोटी बनाने के बाद हमारे पास तीन लेयर रहेगी, जिसके अंदर हमें क्या करना है कि एक लेयर को पकड़ना है और दो लेयर को पकड़ के ऊपर की तरफ पुश करना है। जैसे कि आप देख पा रहे हैं ये हमने अच्छे से पुश कर दिया। तो यहाँ पे एक स्नेक टाइप का आपको यहाँ पे पैटर्न देखने को मिलेगा। थोड़ा थोड़ा सा इसको लूज करेंगे और जो हमारी स्टफिंग है जस्ट उसी के पीछे इस सेक्शन को बॉबी पिन से पिन कर देंगे। उसके बाद से एक और हम सेक्शन निकालेंगे, जैसे कि आप देख पा रहे हैं अभी हमारा जो सेक्शन था बॉक्स सेक्शन का हाफ सेक्शन था जिसके अंदर हमने थ्री लेयर चोटी बनाया था। उसके बाद से जो बॉक्स सेक्शन का हाफ बचा हुआ है इसके अंदर भी सेम टू सेम यही चोटी बना लेंगे। तो सबसे पहले आपको बॉक्स सेक्शन में ही काम करना है, उसके बाद आप एक साइड से स्टार्ट करेंगे, चाहे आप लेफ्ट से स्टार्ट करें चाहे आप राइट से स्टार्ट करें।
तो सबसे पहले हमने यहाँ पे बॉक्स का ये स्टार्ट करना है। तो यहाँ पे भी हमने थ्री लेयर चोटी बना रहे हैं, जैसे कि आप देख पा रहे हैं, और पूरा एंड तक आप इसको थ्री लेयर चोटी बनाएंगे। और एक चीज़ का और आपको यहाँ पे ध्यान रखना है कि आपकी जो ब्रेड है वो ज़्यादा टाइट नहीं होनी चाहिए, ज़्यादा लूज़ नहीं होनी चाहिए, नॉर्मल होनी चाहिए। उसके बाद से आपके पास थ्री लेयर रहेगी, जिसको एक लेयर को आपको पकड़ना है और जो दो लेयर होगी उसको पकड़ के ऊपर की तरफ पुश करना है। पुश करने के बाद थोड़ा सा उसको ढीला करने के बाद उसको बॉबी पिन से पिन करेंगे। अब दोस्तों उसके बाद हम साइड में आते हैं, तो साइड में हमने जो सेक्शन निकाला है इसको हमने थ्री पार्ट में डिवाइड कर दिया और यहाँ पे भी सिंपली वही चोटी बनाने वाले हैं, थ्री लेयर चोटी। और जैसे कि मैंने आपको बताया था, चोटी ना ज़्यादा टाइट होनी चाहिए ना ज़्यादा लूज़ होनी चाहिए, तो इस चीज़ का आपको ख़ास तौर पर ध्यान रखना है। नॉर्मली टाइट होनी चाहिए, ज़्यादा टाइट नहीं होनी चाहिए, नहीं तो क्या होगा ऊपर की तरफ पुश नहीं हो पाएगा। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं, हमने यहाँ पे पूरा जो ब्रेड है इसको बनाने के बाद ऊपर की तरफ पुश कर दिया। थोड़ा सा लूज़ करने के बाद इसको जो स्टफिंग है जस्ट उसी के पीछे हम यहाँ पे पिन कर देंगे। उसके बाद से एक और हमने यहाँ पे साइड में सेक्शन लिया है और ये लास्ट का ही सेक्शन है एक साइड का, उसके अंदर भी सेम टू सेम यही थ्री लेयर ब्रेड बनाने के बाद सेम टू सेम यही पैटर्न बनाने वाले हैं। और दोस्तों हमारे दिल्ली, कोलकाता, बांग्लादेश में भी क्लासेस होती है। अगर आप दिल्ली से हैं, कोलकाता से हैं, बांग्लादेश से हैं और ये वीडियो देख रहे हैं, क्लासेस करना चाहते हैं तो दिए गए नंबर पे व्हाट्सअप करके क्लासेस की डिटेल ले सकते हैं। और दोस्तों आ, हमारी फेसबुक, इंस्टाग्राम और यूट्यूब पे वीडियोस आते हैं। अगर आप आ, ये वीडियो देख रहे हैं फेसबुक या इंस्टाग्राम पे या फिर यूट्यूब के ऊपर, तो प्लीज़ हमारे पेज को, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल का आइकन ज़रूर दबाएं ताकि हम कोई नई वीडियो डालें तो आप तक सबसे पहले पहुंच जाए। और दोस्तों हमारे सिखाने का तरीका आपको कैसा लगता है प्लीज़ नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। और अगर हमारी वीडियोस पसंद आते तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें। और जैसे कि आप देख पा रहे हैं एक तरफ का हमने सेक्शन जो था वो पूरा कंप्लीट कर दिया है। अब दूसरी साइड का जो सेक्शन है इसके अंदर भी सेम टू सेम यही स्टाइलिंग का पूरा कवर करेंगे। और दोस्तों फ्रंट की स्टाइलिंग ये जो है देखने पे काफ़ी अच्छी लगती है, तो आप इजीली इसको कर सकते हैं। फिर भी अगर कोई प्रॉब्लम आती है इस वीडियो से रिलेटेड या फिर हेयर स्टाइलिंग से रिलेटेड तो आप हमारे दिए गए नंबर पे व्हाट्सअप करके पूछ सकते हैं। हमारा नंबर है double nine double one four one eight three four seven, इसी नंबर पे व्हाट्सअप करके पूछ सकते हैं। और दोस्तों अगर आपको व्हाट्सअप के ऊपर वीडियोस चाहिए तो आपको जस्ट व्हाट्सअप पे यही लिख के भेजना होगा कि हमें व्हाट्सअप पे वीडियो हेयर स्टाइलिंग की चाहिए, तो हम आपको वीडियो भी प्रोवाइड कर देंगे व्हाट्सअप के ऊपर, तो आप हमें व्हाट्सअप करके भेज सकते हैं। और जैसे कि आप देख पा रहे हैं हमने थ्री लेयर ब्रेड बनाया था और हमारे पास तीन लेयर है। एक लेयर को होल्ड करना है और दो लेयर को ऊपर की तरफ पुश करने के बाद जस्ट इसको थोड़ा सा लूज़ करेंगे और ये हमारा पूरा स्नेक वाला जो स्टाइल है ये पूरा कंप्लीट हो गया है। पीछे के बालों को हम एक साथ लेने के बाद यहाँ पे पोनी बना लेंगे, बिल्कुल टाइट पोनी बनानी है जैसे कि आप देख पा रहे हैं वीडियो के अंदर। तो यहाँ पे हमने मीडियम पोनी बनाया हुआ है, मतलब मीडियम रख के हमने यहाँ पे पोनी बनाया है और स्टफिंग जो ऊपर की स्टफिंग है और नीचे की जो पोनी है इसके बीच में हम यहाँ पे स्टफिंग को रखेंगे और स्टफिंग को हम यहाँ पे जूड़ा पिन के हेल्प से अच्छे से पिन कर लेंगे, जिससे कि आप देख पा रहे हैं वीडियो के अंदर। ये हमने अच्छे से स्टफिंग को पिन कर दिया है, टाइटली पिन किया है। उसके बाद से जो हमारी पोनी थी इसके अंदर से हमने थोड़े से बाल लिए हैं ताकि जो स्टफिंग है ये हमारी पूरी कवर हो जाए। तो ये जो हमने बाल लिया था इसके अंदर हमने अच्छे से बैक कॉम कर दिया है। बैक कॉम करने के बाद स्टफिंग के ऊपर अच्छे से यहाँ पे हम कोम करेंगे, जैसे कि आप देख पा रहे हैं ये हमने अच्छे से कोम कर दिया। कोम करने के बाद जस्ट इसको जूड़ा पिन के हेल्प से इसको पिन कर देंगे। अब रही बात जो नीचे पोनी के बाल हैं इसके अंदर हमें करना क्या है, तो सेम टू सेम जो वही करना है जो हमने फ्रंट पे किया था। तो सिंपल थ्री लेयर चोटी बनाना है और उसके बाद से इसको पुश करना ऊपर की तरफ। स्नेक वाला जो स्टाइल है वही यहाँ पे बन के ऊपर भी आ जाएगा, जैसे कि आप देख पा रहे हैं अभी हम थ्री लेयर चोटी बना रहे हैं। तो आप पूरी वीडियो को एंड तक देखते रहिए साथ के साथ। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं इस तरीके से पूरा एंड तक इसको थ्री लेयर ब्रेड को बनाना है। बनाने के बाद आपके पास थ्री लेयर आ जाएगा। एक लेयर को जस्ट आपको पकड़ना है, दो लेयर को ऊपर की तरफ पुश करना है। पुश करने के बाद जस्ट इसको जूड़ा पिन की हेल्प से अच्छे से यहाँ पे पिन कर देंगे। तो एक साइड से हमें स्टार्ट करना है और स्टफिंग को पूरा कवर करते चले जाएंगे इसी स्टाइल के पैटर्न के साथ। उसके बाद से हमने एक और सेक्शन लिया और इसके अंदर भी थ्री लेयर चोटी सेम टू सेम वही चोटी यहाँ पे बना रहे हैं। तो दोस्तों वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ यार लाइक ज़रूर कर दो और नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताओ कि हमारी स्टाइलिंग की वीडियो कैसी लगती है, आपको हमारे सिखाने का तरीका कैसा लगता है, प्लीज़ नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताओ। और इस चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो प्लीज़ यार सब्सक्राइब करके बेल का आइकन ज़रूर दबाओ ताकि मैं कोई नई वीडियो डालूँ तो आप तक सबसे पहले पहुँच जाए। और दोस्तों वीडियो ज़्यादा लंबी हो जाती है इसलिए हमने कुछ पार्ट पार्ट को स्किप कर दिया है, बट हमने आपको अच्छे से सिखाने की कोशिश किया है इस वीडियो के ज़रिए ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। व्हाट्सअप नंबर भी इसीलिए दे रखा है, अगर आपको कुछ समझ में ना आए तो आप इजीली हमसे कांटेक्ट करें कि अगर आपको कुछ समझ नहीं आया तो आप हमें व्हाट्सअप करके पूछ सकते हैं। और जैसे कि आप देख पा रहे हैं ईज़िली हम साइड साइड में एक साइड में आ, इस स्टाइल को बनाते जा रहे हैं। तो एक साइड से इसको बनाते हुए जाना है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं। तो जितने भी पोनी के बाल हैं इसी से ही पूरे बन को कवर करना है इसी स्टाइलिंग के साथ। तो स्टेप बाय स्टेप ऐसे ही साइड से ब्रेड बनाते जाएंगे और जस्ट उसको पुश करके इसको जस्ट पिन करते जाएंगे। और दोस्तों हमारे दिल्ली, कोलकाता, बांग्लादेश में भी क्लासेस होती है। अगर आप दिल्ली से हैं, कोलकाता से हैं, बांग्लादेश से हैं और ये वीडियो देख रहे हैं, क्लासेस करना चाहते हैं तो दिए गए नंबर पे व्हाट्सअप करके क्लासेस की डिटेल ले सकते हैं।
और दोस्तों मैं सितंबर में कोलकाता में क्लास होने वाली है, अगर आप कोलकाता से हैं और ये वीडियो देख रहे हैं तो सितंबर की क्लास के लिए आप अपनी सीट बुक करा सकते हैं। दिए गए नंबर पे आप कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सअप कर सकते हैं। हमारा नंबर है double nine double one four one eight eight three four seven. और दोस्तों बेसिक चीज़ों के ऊपर भी हमने काफ़ी सारी वीडियोस बनाई हुई है आप सभी के लिए। अगर आपने नहीं देखा तो उन वीडियोस को ज़रूर देखिए। I hope आपको उन वीडियोस को देखने के बाद आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प होगी हेयर स्टाइलिंग में, तो उन वीडियोस को ज़रूर देखिए। इसी चैनल के ऊपर अपलोड है तो एक बार चेकआउट ज़रूर करिएगा। और जैसे कि आप देख पा रहे हैं स्टेप बाय स्टेप हमने पोनी में से थोड़े थोड़े बाल लेके जस्ट इसको स्टाइलिंग को बना रहे हैं। तो इसी तरीके से बनाना है और बनाने के बाद साथ के साथ कवर करते जाना है। तो ये ऑलमोस्ट हमारा जो बन है ये पूरा कंप्लीट होने वाला है। और आपको जैसे कि मैंने बताया था वीडियो ज़्यादा लंबी हो जाती क्योंकि हमने एक ही चीज़ को करना है बार बार, तो वीडियो ज़्यादा लंबी हो जाती है, इसलिए हमने पार्ट को स्किप कर दिया और आप भी बोर हो जाते हैं। तो मेन मकसद हमारा जो था वो एक्चुअली हमारा पूरा कंप्लीट हो गया है। फ्रंट का स्टाइलिंग हमने आपको स्टेप बाय स्टेप अच्छे से समझा दिया था, बन अच्छे से पिन करके बता दिया है, पोनी में से बाल लेके आपको जो पीछे की स्टफिंग है उसको कैसे कवर करना है ये भी हमने आपको बता दिया। तो ये हमारा पूरा कंप्लीट हेयर स्टाइल है दोस्तों। वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा। Thank you.